सब्सक्राइब कीजिए Sports Briefing चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए स्पोर्ट्स के बारे में हर एक न्यूज़ जानने के लिए।
हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज के इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा केरला ब्लास्टर्स एफसी के इन्वेस्टर एंड stadium के बारे में, और कुछ ट्रांसफर रूमर्स भी रहेगा और रहेगा ईस्ट बंगाल क्लब के कुछ न्यूज़ एंड कॉन्फर्म ट्रांसफर। तो दोस्तों आप सब इस वीडियो को प्लीज़ शुरू से एंड तक देखिएगा और आप लोग अगर इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ताहले चलो फ्रेंड शुरू करा जाक। दोस्तों सबसे पहले आते हैं केरला ब्लास्टर्स एफसी पे। बहुत दिनों से सुना जा रहा था केरला ब्लास्टर्स एफसी अपने टीम के लिए एक स्पॉन्सर और इन्वेस्टर्स ढूंढ रहा था, लेकिन अभी जो सुना जा रहा है वो है Serbian club Red Star Belgrade Kerala Blasters FC का कुछ परसेंटेज स्टेक खरीदने जा रहा है। मतलब Red Star Belgrade Kerala Blasters FC का न्यू इन्वेस्टर या स्पॉन्सर हो सकता है। रेड स्टार बेलग्रेड इस क्लब का नाम दोस्तों अब सभी ने सुना होगा। सर्बिया का जो सुपर लीग होता है उस लीग को इस क्लब ने 30 बार जीता है और दोस्तों इस क्लब एक बार चैंपियंस लीग भी चैंपियन हुआ था। अभी भी कोई ऑफिशियल कॉन्फर्म नहीं हुआ है, लेकिन केरला ब्लास्टर्स एफसी का अगर रेड स्टार बेलग्रेड इन्वेस्टर होगा तो बहुत ही बढ़िया एक न्यूज़ होगा ये। और दोस्तों केरला ब्लास्टर्स एफसी का मैनेजमेंट एक न्यू stadium बनाने के लिए सोच रहा है। शायद 2022 साल में इस stadium का काम शुरू हो सकता है। केरला ब्लास्टर्स एफसी का ये stadium अगर होगा तो बहुत ही अच्छा होगा, क्योंकि किसी भी इंडियन क्लब का खुद का कोई stadium नहीं है। इसीलिए केरला ब्लास्टर्स एफसी फैंस के लिए भी यह एक बहुत ही बढ़िया बात होगा। उसके बाद दोस्तों नाइजीरियन फुटबॉलर Simon zenke को Hyderabad FC and Chennaiyin FC दोनों टीम अपने टीम में लेने के लिए इंटरेस्ट दिखाया है। 31 साल के इस खिलाड़ी फॉरवर्ड पोजीशन में खेलते हैं। इस खिलाड़ी का मार्केट वैल्यू लगभग 2 करोड़ के आसपास है। तो देखते हैं इन दोनों में से किसी भी टीम इस प्लेयर को अपने टीम में कंफर्म करते हैं कि नहीं। उसके बाद दोस्तों आ जाते हैं ईस्ट बंगाल के न्यूज़ पे। सुना जा रहा है कि East Bengal force majeure clause activate करने जा रहे हैं। दोस्तों इस फोर्स मेजर क्लोज हर प्लेयर के कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होता है, इसलिए होता है कि किसी भी प्राकृतिक दुर्योग या महामारी अगर उस कंट्री में होता है तो उस कंट्री का जो क्लब है वो अपना प्लेयर्स के साथ कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन खिलाड़ियों को भी एक मत होता है, खिलाड़ियों के साथ भी अंडरस्टैंडिंग करना पड़ता है, उसके बाद ही एक्टिवेट कर सकते हैं। सुना जा रहा है अब इसे ही एक्टिवेट करेगा ईस्ट बंगाल हर खिलाड़ी के ऊपर, क्योंकि कोच भी अपना कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म कर रहा है एक महीने पहले ही। 30 अप्रैल को कोच ऑफिशियली छोड़ रहा है ईस्ट बंगाल को और सुना जा रहा है उसी डेट को इस क्लोज को एक्टिवेट किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों पिछले वीडियो में मैं आप लोगों को बताया था ईस्ट बंगाल के कोच के बारे में कि ईस्ट बंगाल एक इंडियन कोच को अपने टीम में कोच बनाना चाहते हैं, लेकिन अभी सुना जा रहा है ईस्ट बंगाल का प्रेजेंट कोच जो है मारियो रिवेरा, इस कोच को ही ईस्ट बंगाल अपने टीम में अगले सीजन के लिए कंटिन्यू करेंगे। और सुना जा रहा है ईस्ट बंगाल ने अभी तक जो जो खिलाड़ी अपने टीम में साइन कराया है वो सब मारियो रिवेरा के ही कहने पे साइन हुआ है। उसके साथ ईस्ट बंगाल के ऑफिशियल्स चाह रहा है एक Indian AFC pro licence coach जो कि ईस्ट बंगाल के असिस्टेंट मैनेजर बनेंगे। इसलिए ईस्ट बंगाल ऑफिशियल्स बात किया है एफसी गोवा का दो कोच डेरिक पेरेरा और क्लिफोर्ड मिरांडा के साथ। तो आगे देखते हैं एफसी गोवा इन दोनों में से किसी भी कोच को छोड़ते हैं कि नहीं। उसके बाद दोस्तों पिछले कुछ वीडियो में मैं आप लोगों को बताया था कि ईस्ट बंगाल किस किस प्लेयर को अपने टीम में साइन कराने के लिए ऑफर किया है। तो अभी ईस्ट बंगाल क्लब ने अपने ऑफिशियल पेज में बता दिया है कि केविन लोबो, विकास जायरू एंड सहना सिंह इस तीनों खिलाड़ी को ईस्ट बंगाल अपने टीम में साइन करा लिया है और तीनों खिलाड़ियों के साथ ही टू इयर्स के लिए कॉन्ट्रैक्ट किया है और ये एकदम क्लब के तरफ से ऑफिशियली कॉन्फर्म न्यूज़ है। उसके बाद दोस्तों मोहम्मद इरशाद को भी ईस्ट बंगाल लगभग 90 परसेंट अपने टीम में कॉन्फर्म करेंगे, लेकिन अभी भी ये ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं है। जब ऑफिशियली अनाउंसमेंट होगा मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो दोस्तों आज का वीडियो मेरा इतना ही था। इस वीडियो को अगर पसंद आए तो लाइक, comment and share कीजिएगा और अगर इस चैनल में नए आए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। তাহলে দেখা হবে পরের ভিডিওতে। बाय।